हेलो दोस्तों दोस्तों अगर आप जानना चाहते हो कि व्हाट्सएप में बिना क्रॉप किए पूरा फ़ोटो कैसे लगाया जाता है तो ये वीडियो लास्ट तक देखना बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे ऐप के बारे में जानकारी दूंगा जो कि चुटकियों में आपका काम कर देगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले प्ले स्टोर में जाएंगे, सर्च करेंगे स्क्वायर फिट। तीसरे नंबर का ऐप ये जो आपको दिखाई दे रहा है, इसको पहचान लीजिए। इसका लोगो इस तरह से रहेगा, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने इंस्टॉल कर रखा है, इसको ओपन करेंगे। यहाँ पे देखिए सिंगल का ऑप्शन दिया हुआ है, तो सिंगल पे जाएंगे, एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेंगे। ये देखिए ये फ़ोटो मैंने सेलेक्ट कर लिया है। अब इसमें क्या है कि यहाँ पे देखिए जो पहला ऑप्शन दिया हुआ है, इसको जब आप क्लिक कीजिएगा तो ये बहुत सारा फ्रेम आ जाएगा। ये इस तरह से फ्रेम हो जाएगा। इसको आप इस तरह से ले सकते हो, इस तरह से कर सकते हो, बहुत सारा फ्रेम आ जाएगा। तो कोई सा भी फ्रेम आप ले सकते हो। ये देखिए इतना सारा है, तो मैं ये वाला फ्रेम पसंद करता हूँ, दूसरा ये वाला। तो ये वाला फ्रेम ले लेंगे। यहाँ देखिए ओके का बटन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। ये आपका फ्रेम सेलेक्ट हो चुका है। अब आप यहाँ नीचे देखिए बैकग्राउंड का ऑप्शन दिया हुआ है, आप यहाँ से बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हो, कोई सा भी बैकग्राउंड आप ले लो। चलिए ये बैकग्राउंड ही मैं ले लेता हूँ। सेकंड वाले ऑप्शन के जब आप क्लिक कीजिएगा तो ये रेशियो है, यहाँ पर देखिए बहुत सारा रेशियो दिया हुआ, आप कोई सा भी रेशियो ले सकते हो। ये रेशियो आप लेंगे तो इस तरह से हो जाएगा, इस तरह से हो जाएगा। तो ये वन इस टू वन जो रेशियो है, ये रेशियो में आपको लगाना है। तो इसको ओके करेंगे, सेव का बटन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे, इसको यहाँ से क्लोज कर देंगे। फ़ोटो आपका सेव हो चुका है, गैलरी में जाकर आप चेक कर सकते हैं। ये देखिए ये फ़ोटो। अब चलिए व्हाट्सएप में चलकर आपको दिखाते हैं किस तरह से फ़ोटो लगाया जाता है। ये देखिए ये पूरा फ़ोटो, डन पे क्लिक करेंगे। ये देखिए ये पूरा फ़ोटो लग गया, ज़रा भी क्रॉप नहीं हुआ, साथ में ये बैकग्राउंड भी आ गया है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना whatsapp dp लगा सकते हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.